दोस्तों बॉलिवूड इंडस्ट्री से बीते कुछ दिनों से काफी मनहुस खबरे ही सामने आ रही हैं जहां पहले लतामंगे सकरजी का निधन हुआ और उसके बाद प्रवीन कुमार जी दुनिया को अलविदा कह गए तो वहीं अब खबरे आ रही है कि बॉलिवूड की अलविदा कह दिया है जिसकी वज़े से जहां रवीना टंडन ने इसकी खबर अपने सोसल मीडिया के जर्ये दी है और अपना दुख जताया है तो वहीं रवीना टंडन की इस दुख के घरी में उन्हें उनके एक्स बॉइफ्रेंड ने भी सताबना दी है तो आखिरकार सिप रह चुका है और इसलिए तो अक्षे गुमार ने रवीना टंडन के फादर की दैत की खबर सुनी तो उनके आखों में आसू आ गए और उन्होंने उनके पिता के निधन पर सतावना देते हुए कहा कि मुझे इस बात का बहुत दुख है कि रवी टंडन जी अब हमारे बीच नहीं है पर इनका आसिरवाद हमेशा ही आप सब पर रहने वाला है भगवान इनकी आत्मा को सांती दे और इनके परिवार को इस दुख से निकालने की छंता दे नमबर दो अजे देवगन अजे देवगन के साथ भी लव रिलेसंसिप में रही थी हलाकि लंबे समय से इन दोनों में भी मन मुटाव रहा है पर पुरानी बातों को भुलाते हुए अजे देवगन ने इनके पिता के जाने पर अपना दुख जताया है और कहा है कि मुझे जैसे ही इस खबर के बारे में पता चला मुझे सच में दिल से बहुत बुरा लगा बॉलिवुड से हर रोज ऐसी खबरे सुन मेरा तो दिल ही टूट जाता है मैं प्रात्न करता हूं कि भगवान आपके पिता जी की आत्मा को सांती दे नमबर 3 गोविंदा रवीना टंडन के साथ उनकी हर एक फिल्म में जवर्दस्त जोडी पेस करने वाले गोविंदा इस लिस्ट में आखरी नमबर पर आते हैं जिनका रवीना टंडन के साथ ही नहीं बलके उनके पिता के साथ भी काफी अच्छा बॉंड रहा था जिसकी व जेसे उन्होंने इनके पिता के निधन पर सोप व्यक्त करते हुए उनके जाने का दुख प्रकट किया हैं तो दोस्तों रवीना टंडन के पिता के निधन की खबर के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे आप हमें अपनी राइ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताए साथ ही बॉलिवोड इंडस्ट्री से जुरी ऐसी और खबरों को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले